पूरे जो आसपास की बिल्डिंगें थी सबकी खिड़कियां खुल गईं और मालूम हुआ कि यहाँ कोई मुजरिम रहता है। वो दाऊद इब्राहिम का बड़ा भाई है जिसका नाम munawwar rana है। वो औरंगजेब नाम का एक बदमाश था जो अपने को बादशाह बोलता था, उसके परिवार का है और वो क्रिमिनल है, वो ये है वो है।
आप बिना अलाउ करे आप अंदर को किसने आने दिया आपको? एक्सक्यूज मी, आप अंदर कैसे आए?
पुलिस को एक मौके की तलाश थी और वो मौका इनको मिल गया, बल्कि इन्होंने मौका उसको बना दिया।
चारों तरफ से घेर लो, लग रहा है कि कोई आतंकवादी को ढूंढने भी क्या आएगा आदमी इतनी फोर्स लेके।
मेरा एतराज़ और मुझे शर्मिंदगी और मुझे दुख मरते मरते भी ये होगा कि आखिरी वक्तों में पुलिस ने मेरे साथ ऐसा सलूक किया।
हम प्रसिद्ध उर्दू शायर munawwar rana के घर पर हैं। munawwar rana के घर पर परसों पुलिस आई थी और उसके बाद से munawwar rana का घर जो है वो चर्चा में है, क्योंकि एक प्रसिद्ध शायर के घर में जिस तरीके से पुलिस आई है उसको लेके चारों तरफ साहित्य जगत से जुड़े हुए लोगों में भी और आम लोगों में भी काफ़ी चर्चा है। क्योंकि हम आपको बताएं कि munawwar rana काफ़ी वक्त से क्रिटिक भी रहे हैं सरकार के और कई मामलों पर, चाहे सी ए जैसे कानून के ऊपर munawwar rana और उनके परिवार ने आवाज़ भी उठाई है। जबकि पुलिस का ये कहना है कि उसने दबिश यहाँ पर उनके बेटे को ढूंढने के लिए दी थी, जिसने एक फर्जी मुकदमा जो है अपने ऊपर जानलेवा हमले का रायबरेली में लिखवाया था।
मुझे बाहर से मालूम हुआ कि कुछ लोग आए थे, तीन चार लोग, उसमें एक को मैंने देखा था जो वर्दी में यहाँ था, और तो मैंने देखा भी नहीं, बाकी सब बगैर वर्दी के थे। अब पता नहीं पुलिस थे या बदमाश थे, या अब UP police बदमाशों को भी नौकरी पर रखने लगी है। और मैं पूछता रहा, मैं बाहर निकल के बैठ गया, मैंने कहा यहाँ आ जाइए, बताइए क्या बात है। कुछ नहीं साहब, ना मेरे मीडिया किसी वाले को किसी को आने दिया, ना मेरे किसी वकील को आने दिया। और कल तो ये, ये तलाशी और ये तलाशी, और चौकीदार तक को ये मना करके कि बताना मत कि कितने लोग आए थे। पचास साठ लोग अचानक आए, हम हमलावर हुए। हम तो ये कहते हैं कि हमारे घर पे हमला किया लोगों ने, तो मुझे इस, इसका अफसोस है। अगर वो मेरे बेटे ही को ढूंढ रहे थे या किसी को भी ढूंढ रहे थे या कुछ भी था, पुलिस वो आके मुझे बताता, या रायबरेली की कोई पुलिस ऑफिसर मुझे फ़ोन करता कि आपके बेटे में ये ये इल्ज़ाम आ रहा है, आप उसको हाजिर कीजिए, तो मैं हाजिर कर देता उसको। मेरा एतराज़ और मुझे शर्मिंदगी और मुझे दुख मरते मरते भी ये होगा कि आखिरी वक्तों में पुलिस ने मेरे साथ ऐसा सलूक किया। मेरे सरस्वती मंदिर, जिसको मैं लाइब्रेरी लोग कहते हैं, मैं उसकी बेहुरमती की और मुझे एक तमाशा बना के रख दिया गया। पूरे जो आसपास की बिल्डिंगें थी सबकी खिड़कियां खुल गईं और मालूम हुआ कि यहाँ कोई मुजरिम रहता है। वो दाऊद इब्राहिम का बड़ा भाई है जिसका नाम munawwar rana है, वो औरंगजेब नाम का एक बदमाश था जो अपने को बादशाह बोलता था, उसके परिवार का है और वो क्रिमिनल है, वो ये है वो है। ये मेरी हैसियत इस शहर में। और ये मुस्कुराइए कि आप जंगल में हैं, तो उस जंगल में मेरे साथ ये सब हुआ, इसकी मुझे शर्मिंदगी है।
मुनव्वर साहब एक सवाल आपसे करेंगे कि आप काफ़ी आलोचक, मुनव्वर साहब एक सवाल आपसे करेंगे, आप काफ़ी क्रिटिक रहे हैं गवर्नमेंट के, आपने बाबरी मस्जिद के फैसले पे भी सवाल उठाया था और आपने गोगोई साहब के राज्यसभा जाने पे भी सवाल उठाया और सी ए में भी आपकी फैमिली सी ए के विरुद्ध जो प्रोटेस्ट हो रहे थे उसमें काफ़ी एक्टिव रही। क्या लगता है कि तबरेज़ साहब के मामले को बहाना बना के आपकी फैमिली को टारगेट किया जा रहा है?
और कल तक तो ऐसा नहीं रहा होगा, कल से मतलब है पाँच दिन छः दिन पहले तक, लेकिन अब मुझे भी शक हो रहा है कि मुमकिन है कि ऐसा हो। लेकिन अभी मैं कोई ऐसा इल्ज़ाम, मैं पुलिस को भी नहीं बोल रहा हूँ कि आप, अगर पुलिस अगर सख्ती नहीं करेगी, अपना रोल अदा नहीं करेगी तो समाज में सुधार कैसे होगा। लेकिन जो आ, आ, ये हैरत की बात है कि एक छोटा मोटा नेता चला जाता है तो दरोगा खड़ा हो जाता है, सब खड़े हो जाते हैं उसकी इज्जत के लिए। एक वो शख्स जिसको सरस्वती पुत्र कहा जाता है, जो पूरे समाज में, पूरी दुनिया में हिंदू मुसलमान सब जिससे मोहब्बत करते हों, उसके साथ अगर ऐसा सुलूक हो तो इसका मतलब है कि अगर हुकूमत नहीं भी है तो उसे शामिल होना चाहिए कि ये बुरी हरकत थी, ये बुरी बात है। इसका मतलब है कि जब हमारे साथ ऐसा सुलूक हो सकता है तो आम आदमी के साथ क्या सुलूक पुलिस करती होगी और हुकूमत देखती रहती है। ये अफसोस की बात है।
आप बिना अलाउ करे आप अंदर को किसने आने दिया आपको? एक्सक्यूज मी, आप अंदर कैसे आए? अंदर लेडीज हैं, एटलीस्ट आप बेल बजा के आएंगे ना अंदर। ये आपका वे अंदर आने का।
एकदम से नॉक किया गया दरवाज़ा, यानी बहुत बदतमीज़ी के साथ भड़बड़ भड़बड़ ऐसा हुआ कि एकदम से आदमी डर गया। एकदम से जो है तीन चार वर्दी में और पीछे पता नहीं कितने थे, उनको नहीं भड़बड़ा के अंदर। हमने कहा आप लोग इतनी रात में क्या प्रॉब्लम क्या है बताइए। कुछ मुंह से नहीं बोल रहे हैं, बस साण की तरह इधर से उधर देख रहे हैं। घुसते। हमने कहा अंदर कहाँ, आप बताइए तो क्या, इधर से ये पुकार रहे हैं कि आप लोग कौन है, बैठ हाँ ये कह रहे हैं बैठिए तो बताइए क्या है आप लोगों क्या वो है कंप्लेन है, क्या है बात, कुछ नहीं।
अंदर नहीं या कि अंदर।
फिर ये जो है अंदर आते चले गए, इधर पूछ रहे हैं, ये कह रहे हैं ये नहीं बोल रहे हैं मुँह से कि मतलब क्या है। फिर बीस मिनट तक पंद्रह मिनट तक हम यही पूछते रहे कि आप लोग क्या है, किस लिए आए हैं, क्या बात है, कुछ नहीं बोल रहे हैं। और देखा तो और बाहर की तरफ बहुत है, बस उससे एक से कह रहे हैं तुम लोग ऊपर जाओ, एक से कह रहे हैं नीचे जाओ, चारों तरफ से घेर लो। लग रहा है कि कोई आतंकवादी को ढूंढने भी क्या आएगा आदमी इतनी फोर्स लेके। सब तरफ फैल गए। उसके बाद ऊपर चले गए। ये तो बाहर कुर्सी डाल के बेचारे उससे ही, क्योंकि इनके चलने में प्रॉब्लम होती है राणा साहब को, वॉकर से चलते हैं तो बाहर कुर्सी डाल के, वहाँ भी इन्होंने कहा ये कुर्सी यहाँ बैठिए आप लोग, चाय वाय पीजिए, जैसे मतलब एक शायराना इनकी जो गुफ्तगू का वो होता है, एक जो मैनर्स होते हैं, लेकिन वो जंगलियों की तरह इधर इधर सब तरफ ऊपर ऊपर। जब हम ऊपर गए तो देखा कि ऊपर में पच्चीस करीब होंगे, अंदर घुसे आ रहे हैं, लड़कियाँ, हमारी लड़कियाँ, हमारी नवासियाँ, सब वो, कोई भी नहीं था ऊपर, हमारी बहू, सब लोग उधर तो बेडरूम में किसी के घुसे जा रहे हैं, किसी के कुछ कर रहे हैं। वो एकदम से वो लड़कियाँ खड़ी हो गई जो स्टूडेंट हैं हमारी नवासी, कहेंगे आप लोग अंदर कैसे आए, हम भी चले गए, वो भी लोग निकले, कहेंगे आप लेडी पुलिस को अंदर भेजिए, आपका जो काम है ठीक है करिए, लेकिन हम लोग जेंट्स को, हमारा पर्दे वाला घर है, हम जेंट्स को अंदर नहीं आने देंगे। लेकिन ज़बरदस्ती करते हुए वो एकदम अंदर घुसे, दो चार और अंदर आए। फिर जब हमने कहा बाहर जाइए, एक लेडी पुलिस को बुलवाया गया और फिर वो फिर अंदर गए, सब देख के जो भी कर रहे हैं, मतलब बहुत ख़राब एटीट्यूड था। बच्ची से मोबाइल छीना उन्हीं ने, सोलह सत्रह साल की लड़की स्कूल की पढ़ने वाली, तो वीडियो बनाने लगी कि आप लोग इस तरह घर में घुस रहे हैं सब तरफ औरतों के, तो मोबाइल छीन लिया और धक्का मुक्की करने लगे। वो मतलब निहायत बदतमीज़ी, और कोई ना हमारे वहाँ उस टाइम में लड़का, हमने खुद ही दिखा लिया, हमने कहा है नहीं, तबरेज़ को पूछने, हमने कहा नहीं तबरेज़ आना नहीं, हमने बाहर।
शुरू से ही जब से आ, पापा ने, जब ये गवर्नमेंट आई और इसकी नीतियों के खिलाफ पापा ने जब भी बोलना शुरू किया, तब से ये गवर्नमेंट हमारे खिलाफ रही है। पुलिस का रवैया नहीं अच्छा रहा है और ख़ासकर पुलिस तब से जब से सी एन आर सी का आंदोलन यहाँ घंटाघर में शुरू हुआ और उसमें मैंने आ, उसको लीड करना शुरू किया। और पुलिस की नज़र में मैं हमेशा से किरकिरी इसलिए भी रही क्योंकि मैं भी मुखर होकर के इनके खिलाफ बोलती रही हूँ। तो कहीं ना कहीं पुलिस को एक मौके की तलाश थी और वो मौका इनको मिल गया, बल्कि इन्होंने मौका उसको बना दिया। एक बात मैं यहाँ पर जोड़ना चाहूँगी, आपने पुलिस ने जो रवैया हमारे साथ किया है, दरअसल ये रवैया तो किसी आतंकवादी या हिस्ट्री शीटर्स के साथ होना चाहिए। इनफैक्ट जिनके खिलाफ हमने मुकदमे लिखाए थे वो लोग हिस्ट्री शीटर्स हैं। कलकत्ता के लाल बाजार थाने में उनके तमाम हिस्ट्रीज मौजूद हैं। आज की तारीख में उसमें एक साहब राफे राना हैं जो जिनका बेटा खुद हत्या के मुकदमे में, हत्या के केस में फंस चुका है। इसी शहर कोतवाली रायबरेली की पुलिस ने इसको मारा था बुरी तरीके से, दो दिन तक इंटरोगेट किया था। उसके बाद भी पुलिस उनकी क्रिमिनल रिकॉर्ड्स पे ना जाकर के एक शरीफ आदमी के घर में छापा मारती है। ये भी एक बहुत बड़ा सवाल है।
पुलिस की कार्रवाई पर क्या कर ले, कोई सब कुछ कर सकता है क्या? रात गई बात गई। बेटे को उन लोगों ने कहा है हाजिर होने के लिए, तो भाई उस दिन तक तो बेटा मेरे काबू में था, काबू से मतलब मेरे कब्जे में था।
आज तो मेरे पास मेरे पास में नहीं, मुझे ये भी नहीं मालूम है। मैं ईमानदारी से ये बात अर्ज कर रहा हूँ इस वक्त कि मुझे मालूम नहीं है कि कहाँ, मैं खुद परेशान हूँ, क्योंकि जो पुलिस ढेर सारी आ सकती है वो ढूंढ के उसको मार भी सकती है। जो मुझे धक यहाँ धक्का मुक्की करके बीवी को धक्का दे के ऐसे ऐसे सब बदतमीजी कर सकती है, उसको मार भी सकती है।
में अट्ठाईस तारीख को एक मुकदमा पंजीकृत हुआ था जिसमें तबरेज़ नाम में अट्ठाईस तारीख को एक मुकदमा पंजीकृत हुआ था जिसमें तबरेज़ नाम के व्यक्ति ने यह बताया था कि उसके ऊपर दो मोटरसाइकिल सवार व्यक्तियों ने जानलेवा हमला किया है। इस संबंध में थाने पे मुकदमा पंजीकृत कर घटना के अनावरण हेतु टीमें लगाई गईं। सी सी टी वी फुटेज, आसपास के लोगों से पूछताछ इत्यादि के क्रम में यह बात संज्ञान में आई कि तबरेज़ राणा ने कुछ संपत्ति अपनी बिक्री की थी, पैतृक संपत्ति, जो कि इनके हिस्से से अधिक थी, जिसको लेकर इनके चाचाओं द्वारा विरोध प्रकट किया गया था। और इस मुकदमे में तबरेज़ ने उस भूमि विवाद का ही हवाला देते हुए अपने चाचाओं को के ऊपर आशंका व्यक्त की गई थी। पूछताछ में सी सी टी वी फुटेज इत्यादि के आधार पर यह बात सामने आई कि तबरेज़ का एक साथी है हलीम और एक और साथी है सुल्तान, जिसके साथ इन्होंने मिलकर ये पूरी योजना बनाई कि यदि इन पर फायरिंग हो जाती है और इनके चाचाओं को के ऊपर मुकदमा लिख जाता है तो ये लोग इस ज़मीन के विवाद से पीछे हट जाएंगे। साथ ही साथ इनका तिलोई से विधानसभा चुनाव लड़ने का भी प्लान था और यह मुकदमा लिख जाने पर इनको मीडिया कवरेज और सुरक्षा भी मिल जाती। इसको लेकर इन लोगों ने यह योजना बनाई। हलीम ने दो शूटर्स सप्लाई किए जिनका नाम सत्येंद्र और शुभम है। आज इन चार लोगों को, हलीम को, सुल्तान को, सत्येंद्र को और शुभम को, यानी दो योजनाकर्ता और दो जो शूटर्स थे, उनको गिरफ्तार कर लिया गया है। इनके पास से वह पिस्टल जिससे कि यह घटना कारित की गई वह बरामद कर ली गई है। वो मोटरसाइकिल जिस पे ये आए थे वो बरामद कर लिया गया है। इन चारों लोगों को एविडेंस के आधार पर न्यायिक अभिरक्षा में भेजा जा रहा है। तबरेज़ आज के डेट में हमारे वांछित हैं और उसे गिरफ्तार करने के लिए हमारी टीमें लगी हुई हैं। जल्द से जल्द उसकी भी गिरफ्तारी की जाएगी।
आप कोई ख़तरा महसूस कर रहे हैं अपने लिए या तबरेज़ के लिए?
मुझे मार के क्या कर लेंगे ये, मेरे पास रखा क्या है? मेरी जाहिर सी बात है कुछ सांसें अटकी हुई हैं सीने में, वो ऐसे ही चली जाएंगी, उसमें उसमें मारने मारने का क्या है। लेकिन यह है कि जिस दुख से मुझे गुजरना पड़ा है परसों रात में, वो मरते वक्त भी मुझे याद रहेगी। और शायद अगर भगवान के यहाँ भी मुझे गरेबान पकड़ना हुआ तो मैं इस सरकार का गरेबान पकड़ लूँगा कि कम से कम पूछना चाहिए था कि munawwar rana के जैसे इस आतंकवादी और अवार्ड वापसी गैंग के साथ आप लोगों को ये सलूक नहीं करना चाहिए था।
The Wire के और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। स्वतंत्र पत्रकारिता की आर्थिक मदद करने के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर जाएं और अपनी राशि चुनें।